नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे डियलेट एक्जाम डेट 2020 तो दोस्तो लो आगई इस समय के एक बड़ी अपडेट तो सबसे पहले हम आपको बता दे कि आपको अपवाओ से रहने हैं साउधान जी आँ दोस्तो इस समय सभी चातर इसको लेकर परिशान है कि डियलेट प्रसम समस्टर एक्जाम डेट और तरतीय समस्टर जो एक्जाम डेट है वो दोस्तो टल चुका है देखे दोस्तो अभी तक किसी भी प्रकार के आधिकारिक जूज नहीं आई है कि आपका पेपर होगा या नहीं होगा तो दोस्तो फिलाल अभी आपको यहीं मान कर चलना है कि आपका पेपर 23 मार्श से ही होगा अगर दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव होता है तो इसकी अपडेट सम देखे ठीक है न देखे कोरोना के चलते यूपी में सभी स्कुल बंद हो चुके है ये बात सबको पता है लेकिन आपको एक बात और बता दे जो दोस्तों इस आदेश माया था कि अगर क दोस्तों जो आदर स्टेट की गुजरात में चुटी 29 मार्च तक दी गई है और दोस्तों मैक्सिमंगे ये चुटी 31 मार्च तक दी गई है ये बात आप सभी शात्रों को पता होगी ठीक है न अब आपका एकी सवाल है कि पेपर की तारिख में बतला होगा या नहीं होगा देखें, हो भी सकता है, जी यां दोस्तों, बिल्कुल इस इनकार नहीं किया जा सकता है, कि आपका paper cancel नहीं हो सकता है, लेकिन दोस्तों आपको यही मान कर चलना है, कि आपका paper cancel नहीं होगा, और आप लोग paper की पूरी तयारी रखेंगे, कि अगर 23 March को आपका पहला paper होता है, तो उस paper में आप अच्छा score कर पाएं, एक बात और दोस्तों देखें, कोरोना वाइरस से बचाओ के संबन्द में उत्तर प्रदेश सरकार ने जारी किये poster, तो दोस्तों देखें, सरकार ने क्या poster जारी किया इसको देखतें, कोरोना वाइरस से ना गब रहें, खुद बचे और सबको बचाएं, तो भारत आगमन पर आप सबका स्वागत है, अगर आपको खासी बुखार के लच्छण हो, या सास लेने में यह तकलीप हो, तो तुरंग चेक पोस्ट, ठीक न, चेक पोस्ट पर उपस्ति स्वास विबाद की टीम से संपर्क करें, तो दोस्तों देख सकता है कि आपको कोरोना वाइरस हो चुगा हो, तो इसके लिए दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम केसिस में आपको नहीं होगा, कोरोना देखिया आपको तब हो सकता है, जब आप दोस्तों ऐसा की कोई व्यक्ति होता ना, जैसे फॉरेन का टूर करके आ हो जैसे दोस्तों किसी विदेश से आ रहे हो, मैक्सिमम मान के चलिए अगर कोई चीन से आ रहा है, दुबई से आ रहा है, या दोस्तों किसी अन्य देश से आ रहा है, इराक हो गया, इटली हो गया, इरान हो गया, तो दोस्तों हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम केसिस में अगर आप लोग अपने घर पर ही रहते हैं खासी जो काम नॉर्मल है तो वो नॉर्मल हो सकता है लेकिन हाँ अगर आप लोग स्कूल कॉलेजित के स्टुडेंट्स है तो वहाँ पर आप जाते होंगे क्राउड एरिया में बीड़बाड़ वाले इलाके में तो दोस्तों वहाँ पर एक मीटर की दूरी हो नी चाहिए और दोस्तों आप नाक और मुह में अपने हाथ को ले जाने से बचना है ठीक न देखिए आपर लिका हज ब Ganz को चूनि से अब बचें तो ये सब चीजे थोड़ा ध्यान में रखेंगे तभी दोस्तों आप कोरोना से बच सकते हैं उपाये दोस्तों हैं लेकिन अभी देखिए पेपर की डेट को लेकर दोस्तों अभी तक किसी भी प्रकार के अधिकारी पुष्टी नहीं होई है जी हां दोस्तों हम आपको विल्कुस सही कबर देज रहे हैं नहीं ताकि आप लोग परिसान हो रहे हूं कि या पेपर कैंसिल होगा या नहीं देखिए आजकल पता नहीं क्या हो गया चात्रों में कि मैक्सिमम चात्र सुबह उठते ही दोस्तों नहीं होता है सबसे यहाता दोस्तों आजकल हमारे पास मैसेजेस अरे न वह सिर्फ को रोना को लेकर ही आ रहे है कि सर पेपर कैंसिल हो गया और नहीं होगा मतलब सभी चात्र है अब दोस्तों ऐसा फील हो गहा है कि दस में से नौ चातर ऐसा चाते हैं कि पेपर अब टल जाए, पेपर बाद में होना चाहिए, देखें आपको अपनी पूरी तैयारी रखनी है, ठीक है ना, कभी कभी दोस्तों होता है कि सरकार लाश्ट टाइमें आपके पेपर को कैंसिल ना करें, फिर आप परिसान हो जाएंगे, एक पेपर की तारीक को दोस्तों देख लिए, फिलाल अभी तक दोस्तों जो प्रस्तावित आपकी तारीक होगी पेपर की, एक बात और आपको बता दी कि आपका एड्मिट कार्ट कहां से मिलेगा, जी यहां दोस्तों, एड्मिट कार्ट के लिए दोस्तों भी हम आपको लिंक देते हैं एक बर वहां जाकर आप चेकर पहेंगे ठीक है पहला आपका paper होगा नहीं होगा गड़ित का सावाजी कःद्धा इनक को गाए और 25 आपका paper होगा हिंदी सहंत्करत या उर्दू और कमप्ईटर का पेपर होगा उसके बाच 26 मार्च को आपका सैचिक, मुलियांकन, क्रियात्मक, सोद देवाम, नवाचार और समाविसी सिच्छा का होगा फिर 27 मार्ज को आपको जो पेपर होगा, विज्ञान का होगा, गड़ित का होगा, समाजिक, अद्यन का होगा और 28 मार्ज को आपका पेपर हिंदी, संस्क्रत या उर्दू का और कम्प्यूटर का पेपर होगा ये फिलाल दोस्त आपकी परिच्छा की तारीक है इसके अनुसार आपका पेपर होगा तो आप लोग पूरी तैयारी रखिए, अगर इसमें किसी प्रकार का कोई बदला होता है तो उसकी अपडेट्स हम आपको पहले देंगे, ठीक है न तो अगर अभी तक आप लोग चैनल पने हो तो जो रेट कलर की सब्सक्राइब बटन दिख रही है उसको हलका सा टच कर दीजिए, जिससे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आने वाली वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेगी इस वीडियो को अधिक सदीक अपने दोस्तों के साथ वाटसेप ग्रूप में सेयर करिए उनको बताईए, क्या पेपर के तयारी पूरी तक के दोस्तों हो सकता है कि आप तक काफी अफवाय फैल रही हूँ कि नहीं हैर हमारा पेपर कैंसिल हो चुका है दोस्त अभी हम आपको बता दे, आपको सभी को पता होगा हमें कहने के कोई जरूरत नहीं है यूपी गवर्रमेंट का जो अभी तक आदेश आया है, वो 22 मार्च तक का ही है ठीक है, जो चुट्टी का दोस्तों आदेश आया है, वो 22 मार्च तक का ही है 22 के आगे दोस्तों क्या होगा, अभी किसी को नहीं पता कि 3 तारिकों पेपर होगा या नहीं होगा तो इसकी जो समिच्छा बैठक होनी है वो 20 March होगी हमने दोस्तों आपको पहले भी बता है कि जो आपका दोस्तों फाइनल हो सकता है कि पेपर की तारिक बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी वो 20 March को confirm हो सकता है तो 20 तारिक तक फिलाल आपको इंतजार करना चाहिए उसके बाद आपको पता चलेगा कि जो परिच्छा की तारिक हो 20 के आगे जाएगा या 20 को मतलब या 20 तारिक से ही आपका पेपर होगा ठीक है तो आपको कम से कम 20 तारिक तक का भी आपको इंतजार करना है और दोस्तों जितने भी लेटिस्ट अपडेट सेंगे हम आपको देते रहेंगे समय समय पर आप लोग अपनी तैयारी पूरी रखें ठीक है तो वैसे भी दोस्तों आप परिच्छा के बिल्कुल अंतर समय आ चुका है तो काफी चात रहते होंगे जिन्होंने अभी तक किताब तक छुई नहीं होगी तो एक बर बुक को उठाइए लेकिन अब लाश्ट टाइम ही तो आप स्रीज ही टुच करिए तो ज्यादा बेटार होगा बुक मत चुईएगा नहीं तो बुक से देखकर आप डढ़ सकते हैं तो स्रीज में क्या रहता है दोस्तों की जितने भी महतपूर प्रत्न होते हैं वो आप सबको दिख जाते हैं उनको आप पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपको क्या होता पासिंग मार्क ही लाने होता है पचीफ नमबर का कोई पेपर होता तो उसमे पास होने के लिए आपको 12 नमर चाहिए हमार पर वैसे वीडिम म्हीं बता देते है अगर कोई अच्छिक मुल्यांग का दूसरा समाविसी सिच्छा ये 50-50 नमर का और समाजी का दिन ये 50 नमर का बाकि सभी विसे आपके 25 नमर के होंगे ये बात आपको अच्छे से पता होनी चाहिए और देखें आप लोग अपनी तयारी को पूरी रखेगा कि पेपर दोस्तों कभी भी ह ये अच्छा स्कोर कर रहा है देखें जब तक आपके पेपर में नमर अच्छे नहीं आएंगे तो आपकी परसेंटेज अच्छी नहीं बनेगे और आपको बता दे हर एक छात्र का सपना होता कि पेपर में 90% है कैसे आ सकता हमने आपको पहले बता दिए कि आपके आप से करना है मतलब 421 टोटल देखें आपको 520 नमर लाना है ठीक है ना टीचिंग के दोस्तों और कॉले से तरफ से जोड़कर 520 नमर अगर आपके बन जाते हैं कि 275 नमर का दोस्तों आपके लिखित परिच्चा होगी वही बाल विकासी इच्छट दिए मार ठर समेश्टर में तो 275 में से अगर दोस्तों आप लो सिर्फ और सिर्फ 200 नमर ले आते हैं तो दोस्तों इसको जोड़कर हमारा हो जाएगा 720 नमर और 720 का मतलब दोस्तों आप नमर दोस्तों आपको अच्छे चाहिए थोड़ा कॉलेज में टीचरों से बात का लिजेगा कि सर कैसे नमर मिल सकते हैं तो देखे आपकी अपनी खुद की सेटिंग होगी कि आप 200 टीचर से कैसे क्या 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 करते हैं ठीक है न तो 200 प्रसम समिश्टे जो एक्जाम डेट नहीं तो दिक्कत हो जाएगे अगर आप अपनी तैयारी आप पर छोड़ जाएंगे तो फिर आचानक से जब आपका पेपर होगा आप पर दोस्तों लोड बहुत ही जादा हो जाएगा कि एक दिन में तीन पेपर दो पेपर का बोज होगा फिर उसके बाद आप कंफूज ह जाएंगे और हो सकता कि आपका पेपर बिगड़ जाएं तो सिंपल सी बात है कि इस समय आप अपनी पूरी तैयारी कर लीजे जो भी दोस्तों को उसके अप्डेट्स आपको मिली जाएगी कि एक दिन में कैसे कैसे क्या होना है ठीक है तो दोस्त अधिक अप्डेट्स के ल हमने कमेंट बॉक में आपके लिए प्रॉपर लिंक दे रहा का उस लिंक को आप ऊपन करते रहे हैं तो दोस्त लिंक पर ही आपको लेटेस्ट अप्डेट्स इन्फॉर्मेशन एक्जाम डेट की मिलती रहेगी फिर मिलते हैं इस्टे